सल्मान के आते ही घर में हुआ बवाल अंकिता और अभिशेक ने लगाए एक दूसरे पर आरूप बिग बॉस के घर में दो ऐसे सदस्से हैं जो जादतर चीजों को बहुत अच्छे से अब्जर्व करते हैं और बहुत सारे टास्क में लोगों को मैनिपलेट कर देते हैं लोगों को अपने फैसले से बदलने पर मजबूर कर देते हैं और ये दो सदस्से हैं विकी और मुनवर अब सल्मान खान आकर पपेटियर टास्क करवाते हैं धरवालों को ये बताना है कि पपेट कौन है और कौन पपेटियर है अब यहाँ पर अंकिता की बारी आती है अंकिता यहाँ पर आती है और विकी को बोलती है पपेटियर पपेटियर बोलने के बावजूद भी कहीं न कहीं अंकिता विकी की तारीफ करती है और बताती है कि वो किस तरह से अपने दिमाग को यूज करते हैं और अंकिता का कहना है कि अभिशेक है विकी के पपट साथी अंकिता ने ये कहा कि अभिशेक ऐसा दिखाते है कि वो बॉस है वो अकेले खेलते हैं और वो अकेले खेलना चाहते है लेकिन रियालिटी तो ये है कि अभिशेक विकी के चतरचाय में खेलना चाहते है वही अब शेक ने कहा कि अंकिता अपने पती के छतरचाया में खेलना चाहती है वो मानती है विकी की हरे कि बात और एडवाइस आप क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टेलविजन से जुड़ी सभी लेकर अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल को